Hi, this is Aditi Rana. Today we will complete class 7th polity chapter 4 growing up as boys and girls. So let's begin. Gender justice is an important issue to be highlighted. जो हमारी सोसाइटी है, जो हमारा समाज है, यहाँ पे गर्ल और बॉयज़ के बीच में बहुत ज़्यादा भेदभाव होते हैं, उनके बीच में इक्वालिटी लानी चाहिए और ये एक ऐसा टॉपिक है जिसे हाईलाइट करना चाहिए, जिसे चर्चा करनी चाहिए जिसके बारे में, ताकि लोगों का इस ओर ध्यान जाए। The society we grow up in teaches us what kind of behavior is acceptable for girls and boys and what boys and girls should do and they cannot do. जिस समाज में हम रहते हैं, जिसमें हम बड़े होते हैं, जहाँ पे हमारी परवरिश होती है, वो हमें सोसाइटी सिखाती है कि गर्ल्स को किस तरीके से बिहेव करना चाहिए, बॉयज़ को किस तरीके से बिहेव करना चाहिए। फॉर एग्जांपल, गर्ल्स से बोला जाता है धीमे बोला करो, घर में सबकी बात माना करो, और बॉयज़ से बोला जाता है कि रोया मत करो, लड़के रोते नहीं हैं, ठीक है, मर्द को दर्द नहीं होता। तो इस तरीके से कुछ लोगों ने पहले ही अपने दिमाग में बना रखा है कि गर्ल्स को क्या करना चाहिए, बॉयज़ को क्या करना चाहिए। Then जो हमारा पहनावा है उसमें भी बहुत सारे रिस्ट्रिक्शंस होते हैं। गर्ल्स से एक्सपेक्ट किया जाता है कि आप लंबे बाल करोगे, हमेशा मेकअप करोगे। बचपन में टॉयज़ भी आपको क्या मिलते हैं, किचन सेट मिलता है, बार्बी डॉल्स मिलती हैं। वहीं अगर हम बॉयज़ की बात करें तो वो रॉबर्ट से खेलते हैं, कार से खेलते हैं, ठीक है। Secondly, what boys and girls can do and can not do, that also society decide. Society बताती है कि घर पे औरतों को रहना चाहिए, बुजुर्ग लोगों की, बच्चों की सेवा करनी चाहिए, उन्हें पालना चाहिए, ठीक है। लेकिन जो जेंट्स हैं उनका काम क्या है, घर के बाहर जाके अर्निंग करना। तो सोसाइटी ने ये भी पहले से डिसाइड कर लिया कि घर पे कुकिंग लेडीज़ करेंगी और बाहर जाके अर्निंग जेंट्स करेंगे। The roles women play and the work they do is usually valued less than the roles men play and the work they do. Generally क्या होता है, औरतें जो काम करती हैं, जो वर्क उनका हमने डिस्क्राइब किया, जब वो उसे करती हैं तो उनकी जो वैल्यू होती है वो कम समझी जाती है as compare to the work which is done by the man. आदमी जो काम करते हैं उसके कंपैरिजन में जो औरतें करती हैं उसकी वैल्यू कम समझी जाती है। Next is growing up in Samoa in the 1920। 1920 की बात करी है, 1920 में अगर आप वहाँ पैदा होते हैं समोआ द्वीप पर, तो किस तरह की वहाँ पे लाइफ स्टाइल थी लोगों की। The Samoa island are one of the large group of small island in the southern part of the Pacific Ocean. जो पैसिफिक ओशियन है उसके जो सदर्न पार्ट है, जो साउथ वाला हिस्सा है, वहाँ पे बहुत बड़ा सा ग्रुप है स्मॉल स्मॉल आइलैंड का, और उसी में से एक है Samoa island. In the 1920 children on these island do not go to school. अगर हम 1920 की बात करें तो उस समय यहाँ के बच्चे स्कूल नहीं जाते थे। फिशिंग वॉज वेरी इंपॉर्टेंट। यहाँ का लोगों का मेन ऑक्यूपेशन क्या था कि वो मछली पकड़ते थे। तो ये उनकी एक ऐसी एक्टिविटी थी जो उनके जीवन यापन का एक मुख्य जरिया था। Young people therefore learn to undertake long fishing expedition. तो यहाँ पे क्या होता था, जो यंग लड़के होते थे, जवान लड़के होते थे, उन्हें बड़े बड़े जर्नीज पे भेजा जाता था, ताकि दूर दूर भेजा जाता था कि आप ज़्यादा से ज़्यादा फिश पकड़ के लाओ।
But they learn this at different point in their childhood. लेकिन उनकी जो चाइल्डहुड होती थी, जब उनका बचपन होता था, अलग अलग एज पे गर्ल्स और बॉयज़ को सिखाया जाता था मछली पकड़ना। उसे अब डिटेल में देखते हैं। When the babies started walking on their own, जब छोटे बच्चे खुद से चलना सीख जाते थे, they were left under the care of their older brothers and sister. उन्हें उनके बड़े भाई बहनों की केयर में रखा जाता था। Children as old as five years looked after their younger siblings. तो वो बच्चा जो पाँच साल का है, यहाँ पे एक इमेज है कि एक पाँच साल का बच्चा है यहाँ पे, ठीक है। तो जब उसका छोटा भाई बहन जब चलने लायक हो गया तो पेरेंट्स क्या करते थे, छोटे बच्चों को उनके बड़े भाई बहनों के साथ घर पे छोड़ देते थे और खुद वो कहाँ जाते थे, फिशिंग करने जाते थे, एग्रीकल्चर करने जाते थे। After attaining nine years of age, boys join the older boys for outdoor activities. जब कोई लड़का इस द्वीप पर नौ साल का हो जाता था तो फिर उसे बड़े लड़कों के साथ भेजा जाता था आउटडोर एक्टिविटीज़ पे, जैसे कि वो फिशिंग करने जा सकता था या कोकोनट्स को प्लांट्स करने भी जा सकता था। जबकि अगर गर्ल्स की बात करी जाए तो उनका काम अभी भी क्या था कि वो अपने छोटे भाई बहनों का घर पे ख्याल रखे। व्हेन गर्ल्स बिकम टीनेजर, जब लड़कियाँ फोर्टीन ईयर्स की हो जाती थी तब उन्हें अलाउ किया जाता था, उन्हें परमिशन दी जाती थी कि अब आप घर से बाहर जा सकते हो, आप फिशिंग पे जा सकते हो या प्लांटेशन पे जा सकते हो जहाँ पे आपको, अ, डिफरेंट क्रॉप्स को लगाना होता था। फॉर एग्जांपल राइस वगैरह को ग्रो करना होता था तो वहाँ पे आप अब जा सकते हो या फिर अपनी मदर की हेल्प कर सकते हो कुकिंग में, ठीक है। यानी कि अलग-अलग एज पे नाइन ईयर पे बच्चों लड़कों को कंसिडर किया जाता था कि अब ये मैच्योर है, अब ये फिशिंग पे जा सकते हैं। वही गर्ल्स को फोर्टीन ईयर पे कंसिडर किया जा सकता था कि अब ये इस लायक है कि इन्हें कुकिंग, अ, करवाना चाहिए, सिखाना चाहिए, या फिर बाकी जो एक्टिविटी है फील्ड से रिलेटेड या फिशिंग है अब इन्हें सिखाना चाहिए या फिर इनसे बास्केट्स बनवानी चाहिए। Next is growing up male in Madhya Pradesh in the 1960। Madhya Pradesh की बात कर रहे हैं और 1960 में वहाँ पे कैसी लाइफ थी Boys and girls की। In Madhya Pradesh India boys and girls had a different outlook. Madhya Pradesh जो कि इंडिया में ही है, भारत का दिल कहा जाता है, तो यहाँ पे जो लड़के लड़कियाँ हैं उनकी जो स्कूलिंग होती थी, लाइफ होती थी, काफ़ी डिफरेंट होती थी। The girls school was designed very differently from the boys school. अलग अलग स्कूलों में भेजा जाता था और जो लड़कियों के स्कूल थे वो लड़कों के स्कूलों से काफ़ी डिफरेंट हुआ करते थे। They had a central courtyard where they played in total seclusion and safety from the outer world. जो गर्ल्स होती थी उनके जो स्कूल होते थे ना उनके सेंटर में, जैसे ये स्कूल है तो बिल्कुल इसके सेंटर में क्या होता था, एक छोटा सा आँगन होता था, ठीक है, ऐसी सिक्योर्ड जगह जो सेंटर में होती थी, बड़ी बड़ी बाउंड्रीज होती थी, यानी कि लड़कियाँ इस स्कूल के बीचों बीच वाले प्लेस पे आराम से खेल सकती हैं, वो बाहर की दुनिया से प्रोटेक्टेड होती थी, ठीक है, बीच में आँगन सा होता था, वहाँ वो गेम खेलती थी। वहीं अगर हम बात करें बॉयज़ स्कूल की, तो बॉयज़ स्कूल में क्या होता था, एक बड़ा सा प्लेग्राउंड होता था, बड़ा सा घास का मैदान है, अब उसमें उन्हें फ्री छोड़ दिया जाता था, आप खेलो, आपको जितना मन है उतना खेलो। तो ये काफ़ी डिफ्रेंशिएट है ना, लड़कियों को हम काफ़ी प्रोटेक्टेड रखते हैं और बॉयज़ के लिए हम काफ़ी लापरवाह हो जाते हैं। Then Girls always went in groups perhaps because they also carried fear of being teased or attacked. जो गर्ल्स हैं वो काफ़ी डिसिप्लिन्ड होती थी, ठीक है, उनसे एक्सपेक्ट किया जाता था कहीं भी जाना है लाइन में जाओ, ग्रुप में जाओ। अगर आपको यहाँ पे पिक दिखाई दे रही है तो आप समझेंगे जो गर्ल्स हैं आज के भी टाइम में क्या करती हैं, ग्रुप में जाती हैं, घर तक भी ग्रुप में जाती हैं, गलियों से निकलती हैं और झुंड में निकलती हैं लड़कियाँ, ठीक है, क्योंकि उन्हें डर सताता है कि कहीं ऐसा ना हो कि हम अकेले जाएँ तो कोई लड़का हमें परेशान करे या फॉलो करे इस तरीके से। जबकि अगर लड़कों की बात करें तो वो अकेले भी घर जा सकते हैं, गली में बहुत टाइम तक खड़े भी रह सकते हैं, वो फ्री हैं तो यहाँ पे टाइम पास भी कर सकते हैं, यानी कि रूल्स अलग-अलग हैं सोसाइटी में गर्ल्स के लिए और बॉयज़ के लिए। Next, in most society including our own the roles man and women play or the work they do are not valued equally. Men and women do not have the same status. जिस सोसाइटी में हम रहते हैं और जो अलग-अलग स्टेट की सोसाइटी है वहाँ पे काफ़ी सिमिलैरिटी है कि जो आदमी और औरत का काम है उसे एक नहीं समझा जाता और दोनों को समान वैल्यू नहीं दी जाती है। तो दोनों का स्टेटस जो सोसाइटी में है वो भी सेम नहीं है। यहाँ पे आपको एक स्टोरी से दर्शाया गया है। यहाँ पे एक बच्ची है, अपनी मम्मी से बोलती है, मम्मी हमें पिकनिक पे जाना है और हमारी टीचर ने बोला है कि अपने किसी एक गार्जियन को लेके आओ, किसी घर के एक बड़े सदस्य को लेके आओ, ठीक है, तब वो हमें लेके चलेंगी। तो ये लड़की अपनी मम्मी से कहती है कि मम्मी आप प्लीज़ ऑफिस से एक दिन की छुट्टी ले लो ताकि आप हमारे साथ टूर पे चलो, ठीक है। और उस लड़की ने बोला कि वैसे तो क्या होता है, जो मेरी फ्रेंड है ना हरप्रीत, उसकी मम्मी को हम अप-, हमेशा अपने साथ लेके जाते हैं क्योंकि वो तो हाउस वाइफ है, उन्हें तो कोई काम ही नहीं है, वो बिल्कुल फ्री है। जैसा कि स्टोरी का टाइटल है ना, मेरी माँ कोई काम नहीं करती, तो लड़की ने ये बोला कि आज आप ऑफिस से छुट्टी ले लो तो मेरे साथ चलो, अदरवाइज़ तो मैं हरप्रीत की मम्मी के साथ ही हम दोनों जाते हैं क्योंकि वो तो बिल्कुल फ्री है, हाउस वाइफ है। तो उस पर इस बच्चे की मॉम होती है वो शॉक्ड हो जाती है, कहती है ऐसे कैसे आपने कह दिया कि वो हाउस वाइफ है और वो कुछ भी काम नहीं करती, ठीक है। फिर क्या होता है, ये लेडी विजिट करती है हरप्रीत के घर पे, ये कहती है कि मेरी बेटी को ऐसा लगता है कि आप कोई भी काम नहीं करती क्योंकि आप हाउस वाइफ हैं। तो ये बात इन्हें भी हरप्रीत की मदर को बुरी लगती है, ठीक है। और वो कहती हैं कि ठीक है मैं एक दिन की स्ट्राइक करती हूँ, मैं एक दिन कोई भी काम नहीं करती हूँ, तब लोगों को वैल्यू समझ आएगी जो मैं डेली बेसिस पे काम करती हूँ उनकी, ठीक है। तो बच्चे बहुत खुश हो जाते हैं कि आज मम्मी कुछ नहीं करेंगी, बट फिर जब रियलिटी सामने आती है तो ये होता है कि सुबह मॉर्निंग में इनके हस्बैंड जो है हरप्रीत की मदर के, वो सुबह लेट हो रहे होते हैं ऑफिस जाने के लिए, उन्हें ब्रेकफास्ट नहीं मिलता है, प्लस उन्हें टिफ़िन भी नहीं मिलता है। क्यों? क्योंकि उनकी जो हाउस वाइफ पत्नी थी वो स्ट्राइक पे थी आज, ठीक है। बच्चे भी लेट हो रहे होते तभी उन्हें हॉर्न सुनाई देता है कि स्कूल बस आ गई, लेकिन बच्चे अभी तक रेडी नहीं है क्योंकि वो सुबह टाइम से उठे भी नहीं थे और अब तक उन्होंने ब्रेकफास्ट भी नहीं किया था। फिर इनके फादर क्या करते हैं कि कोई बात नहीं, स्कूल बस तो मिस हो गई, तो तुम मेरे साथ चलो, मैं तुम्हें कार से ड्रॉप कर दूंगा। और बच्चों को थोड़े पैसे दे देते हैं कि स्कूल से कुछ खरीद के कैंटीन से खा लेना, क्योंकि आज कुछ मिला तो है नहीं क्योंकि मदर ने कुकिंग नहीं करी है। तो इस पर बच्चे कहते हैं कि हमें मम्मी ने ऑलरेडी पैसे दे दिए थे, ठीक है।
जब शाम को थके हारे ये, अ, मिस्टर अपने घर वापस आते हैं तो ये सोचते हैं कि इन्हें चाय मिलेगी, पर इनकी वाइफ तो स्ट्राइक पे थी क्योंकि वो तो हाउस वाइफ थी, कोई काम नहीं करती थी, तो इन्हें चाय भी अपने लिए खुद बनानी पड़ती है। Then जब वो कमरे में आते हैं तो देखते हैं कि घर कितना गंदा पड़ा हुआ है, हर चीज़ एकदम मैस है जैसी उन्होंने सुबह छोड़ी थी। अदरवाइज जब भी वो घर लौट के आते थे बिल्कुल नीट एंड क्लीन मिलता था। तो उन्हें समझ आता है कि उनकी वाइफ की वैल्यू क्या है। ठीक है, इस पे उनकी वाइफ मुस्कुराती है और कहती है अभी तो इन लोगों को मैंने ये सरप्राइज़ नहीं बताया कि हमारे घर कुछ रिलेटिव और गेस्ट भी आने वाले हैं। तो ये स्टोरी हमें ये बताता है कि हाउसवाइफ काम तो बहुत कुछ करती हैं, फॉर एग्जांपल कुकिंग करती हैं, बच्चों का ख्याल रखती हैं, हस्बैंड्स के लिए टिफ़िन प्रिपेयर करती हैं, उनके कपड़े धोती हैं, प्रेस करती हैं, बहुत छोटे-छोटे काम है डेली लाइफ में जो करती हैं, पर उन्हें वैल्यू नहीं दी जाती है। लोगों को क्या लगता है कि कोई लेडी हाउसवाइफ है तो वो बिल्कुल फ्री है, रिस्पेक्ट नहीं मिलती है उन्हें। नेक्स्ट, वैल्यूइंग हाउस वर्क। तो हमें वैल्यू करनी चाहिए हाउस वर्क, ये छोटे-छोटे काम भी बहुत ज़रूरी हैं। Many womens work in offices and many do only household work. औरतों ने अपनी जो लाइफ है उसे डिवाइड कर रखा है। कुछ औरतें हैं वो वर्किंग वुमेन हैं, वो ऑफिस में वर्क करती हैं, और कुछ हैं वो घर पे रहती हैं एज अ हाउस वाइफ। यानी कि वो अपनी चॉइसेस बनाती हैं कि हमारे लिए प्रायोरिटी क्या है, क्या हमारा करियर हमारी प्रायोरिटी है या हमारी फैमिली और बच्चे हमारी प्रायोरिटी है। पूरे विश्व में ही ये माना जाता है कि ये जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है, कि जिम्मेदारी है कि घर के जो बुज़ुर्ग हैं, जो सास ससुर हैं या माँ बाप हैं, उनका ख्याल रखना, बच्चों को पालना, ये सब औरतों की रिस्पॉन्सिबिलिटी है और वो इसे अच्छे से निभाती भी हैं, लेकिन फिर भी उनको रिस्पेक्ट नहीं मिलती है, उनके काम की इतनी वैल्यू नहीं करी जाती है। सी हियर, यहाँ पे एक स्टोरी दी गई है जिससे हमें सेम चीज़ को दिखाया गया है। लाइफ्स ऑफ डोमेस्टिक वर्कर्स, यानी कि जो घर पे मेड काम करती हैं उनके बारे में एक स्टोरी है। यहाँ पे एक मेड है मिलानी और उसकी डॉटर के साथ उसका पिक है यहाँ पे। तो वो बता रही है कि मैं जहाँ पे काम करती थी वहाँ मैं यहाँ पे झाड़ू पोछा करती थी, सफाई करती थी, खाना बनाती थी, कपड़े धोती थी, प्रेस करती थी, बर्तन धोती थी और जो मालकिन थी उनके बच्चों का ख्याल भी रखती थी। इतना सब करने के बावजूद भी वो चिल्लाती रहती थी, मुझे ह्यूमिलेट करती थी और मुझे रिस्पेक्ट नहीं देती थी जो कि मैं डिज़र्व करती थी। मैं इतना काम करती थी कि मैं थक जाती थी, लेकिन सर्दियों में बिना चप्पलों के मुझे उनके हाउस में काम करना पड़ता था और मेरे पैरों में बहुत दर्द होता था क्योंकि वो स्वेल कर जाते थे, सूज जाते थे। ठीक है, इतना वहाँ पे एटमॉस्फेयर ठंडा होता था, लेकिन फिर भी मैं रिस्पेक्ट डिज़र्व करती हूँ पर उन्होंने मुझे कभी नहीं दी। तो यहाँ पे यही दिखाया है कि जो हाउस वर्क है ज़रूरी तो है ताकि हमारी लाइफ सही से स्मूथली और ऑर्गेनाइज तरीके से चलती रहे, लेकिन जो औरतें घर का काम करती हैं उन्हें उतनी वैल्यू और रिस्पेक्ट नहीं मिलता है। Next, A lot of housework actually involves many different tasks. The work includes strenuous and physically demanding situation. Hence, women need to work very hard. हमें ये बात समझनी चाहिए और रिस्पेक्ट करना चाहिए कि औरतें जो काम करती हैं उसमें उनकी बहुत ज़्यादा फिजिकल एनर्जी यूज़ होती है। खाना बनाना और बाकी घर की चीज़ों को ऑर्गेनाइज रखना भी एक तरीके का काम है। If we add up the house work and the work women do outside the home, we find that women spend much more time working than man and have much less time for leisure. अगर हम काउंट करें, अगर हम एक पेन और पेपर लें, काउंट करें वो सारे काम जो औरतें घर पे करती हैं, प्लस उनको बाहर के भी कुछ काम करने होते हैं, पेमेंट करनी होती है, like इलेक्ट्रिसिटी बिल पे कर रही हैं या कुछ और काम कर रही हैं, सब्जी ला रही हैं बाहर से, बच्चों को स्कूल से पिक कर रही हैं, बहुत सारे छोटे-छोटे काम हैं। अगर हम एक लिस्ट बनाएँ तो हमें ये पता पड़ेगा औरतें आदमियों से ज़्यादा घंटों तक काम करती हैं, ठीक है, और जो अपने लिए, जो उनके लिए टाइम बचता है कि वो अपने कुछ आराम कर सके, उसके लिए बहुत ही उनके पास लिमिटेड टाइम बचता है। Next, women's work and equality. While the constitution does not discriminate between males and females, in reality discrimination still carries on. जो हमारा संविधान है वो तो कोई हमें भेदभाव नहीं करता कि तुम एक लड़का हो या लड़की हो, तुम इंजीनियर नहीं बन सकते, या तुम एक लड़की हो तो तुम डॉक्टर नहीं बन सकते, तुम्हें सिलाई कढ़ाई सीखना है, ऐसा हमारा संविधान तो कुछ नहीं कह सकता। हमें बॉयज़ को गर्ल्स को इक्वल राइट्स दिए हुए हैं, लेकिन जो सोसाइटी है उसमें अभी भी काफ़ी क्या किया जाता है, डिफ्रेंशिएट किया जाता है गर्ल्स और बॉयज़ को। The government has set up Anganwadis और child care centers in several ways to help women. बहुत सारी औरतें जिन्हें घर चलाने के लिए जॉब करनी पड़ती है, ठीक है, लेकिन प्रॉब्लम क्या आती है कि जब आदमी काम पे जाता है तो अपनी वाइफ के भरोसे बच्चों को और घर को छोड़ के जाता है कि ये देखे रहेगी, राइट, बट अगर लेडीज़ घर के बाहर काम करने जाएँगी तब बच्चों को कौन देखेगा। तो इसलिए गवर्नमेंट ने आंगनबाड़ीज क्रिएट करी हैं ताकि वहाँ पे बच्चों को वो अपने छोड़ के जा सके। यहाँ पे इमेज दिखाई दे रही है, तो ये लेडीज़ जब काम पे जाती हैं तो अपने बच्चों को आंगनबाड़ी केंद्र में छोड़ जाती हैं और जब वो काम से वापस आती हैं तो उन बच्चों को पिक कर लेती हैं। गवर्नमेंट ने एक लॉ भी पास किया है कि अगर आप कोई ऑर्गेनाइजेशन, कोई संस्था, कोई कंपनी रन करते हैं और वहाँ पे 30 से ज़्यादा औरतें काम करती हैं तो आपको उन्हें क्रैश की फैसिलिटी देनी पड़ेगी। बेसिकली आपको यहाँ पे चाइल्ड डे केयर सेंटर की फैसिलिटी देनी पड़ेगी, यानी कि कोई ऐसा रूम हो जहाँ पे कोई एक या दो इंसान हो जो उन औरतों के बच्चों की देखभाल करे, ताकि वो उस टाइम अपना वर्क जो भी ऑफिस का है वो फिनिश कर सकें। तो ये जो प्रोविज़न है कि हमें क्रैश की फैसिलिटी मिलेगी जितने टाइम औरतें काम करेंगी, जो भी एम्प्लॉयमेंट है देने वाली कंपनी, अगर 30 से ज़्यादा फीमेल एम्प्लॉयज़ हैं तो वो उनके बच्चों को फैसिलिटी देगी, ठीक है। तो इसकी वजह से पॉसिबल हो गया है कि औरतें जो हैं वो अपनी लाइफ को एक्सप्लोर कर सकें, ऑफिस का वर्क भी कर सकें, जो भी उनके इंटरेस्ट की चीज़ें हैं वो उन्हें कर सकें। That was all about this chapter. Thanks for listening.